जय हिंद दोस्तों, ताई दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को फिर से बताएंगे मैथ्स का 14 फरवरी मैथ्स का द्वितीय पाली का वायरल प्रश्न। और दोस्तों अगर इतना पढ़ के जाते हैं तो इस बार 14 फरवरी को आप लोग एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आइएगा। ये जितना भी क्वेश्चन है ये गणित का सभी वायरल क्वेश्चन है और इस बार 100% लड़ेगा। एग्जाम देने जाने से पहले ये वीडियो देखकर ही जाइएगा। द्वितीय पाली में जिनका भी एग्जाम होगा वो एकदम ये जितना भी वीडियो है, क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन को एक बार पढ़ के जरूर जाएं। ये अंतिम मौका है, इसके बाद ये मौका नहीं आएगा। अगर जो स्टूडेंट ये कंप्लीट पढ़ के जाएगा तो इस बार मैथ्स में 95 जरूर करके आएगा, ठीक है। ये दोस्तों ये जितना भी क्वेश्चन अभी हम आपको बताएंगे वे वही क्वेश्चन है जो हर साल रिपीट करता है, तो जल्दी से घोल के पी जाएं, ठीक है। रामबाण का क्लास चल रहा है, जो भी मिस करेगा बहुत पछताएगा, समय कम है। द्वितीय पाली में ध्यान दीजिएगा, जिनका भी एग्जाम द्वितीय पाली में है जल्दी से देख लीजिए और इस बार गणित के पेपर को धो के आना है, ठीक है। फतह करना है तो दोस्तों ये सारा क्वेश्चन आप लोगों को पढ़ना होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, समय नहीं है। क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर एक, और किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर डालें, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पंद्रह तारीख का महामैराथन होने वाला है साइंस का, भूलिएगा नहीं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, प्रत्येक परिमेय संख्या होती है। देखिए ये याद करने वाला क्वेश्चन है, प्रत्येक परिमेय संख्या क्या होती है, तो आप सभी को पता होना चाहिए। ये प्राकृतिक संख्या, अपरिमेय संख्या, पूर्णांक संख्या कुछ भी नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर डी याद रखना है, कोई नहीं होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर दो है कि द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है, तो आप सभी को पता होना चाहिए द्विघात में दो होता है, त्रिघात में तीन होता है, रैखिक में एक होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, असंभव घटना की प्रायिकता होती है, तो असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है दोस्तों, तो आप सभी को पता होना चाहिए जीरो होता है। दोस्तों द्वितीय पाली में जिनका भी गणित का एग्जाम है ये क्वेश्चन देख के जाइए, ये सजीवन बूटी का काम करेगा, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ के जाइएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि यदि प्रायिकता ऑफ ई किसी घटना ई की प्रायिकता हो तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है, तो आपको पता होना चाहिए कि प्रायिकता का जो मान होता है वो क्या होता है, एक से छोटा होता है या एक के बराबर होता है। यहाँ पर एक के बराबर कर लीजिए, यानी कि आप समझिएगा, यानी कि प्रायिकता ऑफ ई जो होता है वो क्या होता है, एक से छोटा होता है या एक के बराबर होता है, और जीरो से बड़ा होता है या जीरो के बराबर होता है। तो इस तरह का ऑप्शन कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी में है, तो बिल्कुल right answer option number C होगा। ये दोस्तों हर साल रिपीट करता है, 2019 से आप लोग देखिएगा तो 2019 में, 20 में, 21 में, 2022 में इस तरह से क्वेश्चन रिपीट करता है ये सभी क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन देखकर ही जाइएगा, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पांच है आपके सामने। ये सारा क्वेश्चन इस बार 100% लगेगा, ध्यान रखिएगा, एग्जाम हॉल में घुसने से पहले ही देखकर जाइएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, यदि किसी खेल को जीतने की प्रायिकता 0.04 है तो उसे हारने की प्रायिकता क्या होगा दोस्तों, तो आप सभी को पता होना चाहिए ये कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट कितना हो जाएगा? 0.06। ये कैसे होता है तो हम बता दें कि देखिए ये होता है प्रायिकता ऑफ ई, ठीक है, प्रायिकता ऑफ ई प्लस प्रायिकता ऑफ ई नहीं बराबर एक। हमको बोला है हारने की प्रायिकता, तो हारने की प्रायिकता तो हमको दिया गया है, ये कितना है हारने की प्रायिकता मतलब हमको दिया गया है, तो आपको क्या करना है, एक में से आपको पीई नोट का घटाना है 0.4, तो 0.4 घटाइएगा तो 0.6 आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अंतः स्पर्श करने वाली दो वृत्तों की कितनी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं होती है, तो आप सभी को याद रखना है ये एक स्पर्श रेखाएं होती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बोला गया है कि कॉस 90 माइनस ए क्या होता है, तो काफी आसान क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा त्रिकोणमिति से, ठीक है। कॉस 90 माइनस ए क्या होता है कमेंट बॉक्स में डाल दे, अगर नहीं समय है तो हम आप लोगों को बता देते हैं। कॉस 90 माइनस ए होता है साइन ए, ठीक है। उसी तरह से टेन 90 माइनस ए क्या होता है, टेन 90 माइनस ए क्या होता है, ये होता है कॉट ए, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं आप लोग समझते होंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आठ है कि निम्नलिखित में किसका मान रूट दो के बराबर होता है, तो आप सभी को पता होना चाहिए टेन साठ का मान जो है, टेन साठ का मान ये होता है हमारा रूट थ्री, ठीक है। कॉस पैंतालीस का मान होता है एक बट्टा रूट दो, और साइन तीस का मान कितना होता है, ये होता है एक बट्टा दो, और कॉसेक पैंतालीस का मान कितना होता है रूट दो। तो हमसे बोला है रूट दो किसके बराबर है, तो कॉसेक पैंतालीस के बराबर होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नौ है आपके सामने, ठीक है। जितना भी क्वेश्चन है चौदह फरवरी को सेकेंड शिफ्ट के जितने भी स्टूडेंट हैं देखकर ही एग्जाम हॉल में घुसिएगा, ठीक है। अंतिम मौका है, इसको व्यर्थ ना जाने दें, इस बार 95 करके आना है मैथ्स में। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सह अभाज्य है, तो सह अभाज्य किसको बोलते हैं, तो जिसका एचसीएफ एक होता है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि 14 और 15 35 का एचसीएफ कितना होगा, ये सात होगा, ये तो होगा नहीं, ये हमारा सह अभाज्य नहीं है। 18 और 25, बिल्कुल 18 और 25 ही होगा, क्योंकि 18 और 25 का एचसीएफ क्या हो जाएगा, तो इसका जो एचसीएफ होगा वो हमारा कितना होगा, एक होगा, और जिसका एचसीएफ एक होता है वही हमारा क्या होता है, सह अभाज्य संख्या होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आप सभी को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा दस नंबर, बोला निम्नलिखित में कौन यौगिक संख्या है, तो कौन यौगिक संख्या हो दोस्त, दोस्तों हो जाएगा, तो देखिए यौगिक संख्या उसको बोलते हैं जिसका जो है फैक्टर गुणनखंड एक से अधिक हो, तो ग्यारह का तो केवल देखिए दो से अधिक होना चाहिए, वही हमारा यौगिक संख्या होता है। तो ग्यारह तक, ग्यारह में देखिए केवल एक से और ग्यारह से ही भाग लगेगा, तो ये यौगिक नहीं होगा। इक्कीस में देखिए एक से भी लगेगा, इक्कीस से भी लगेगा, तीन से भी लगेगा, सात से भी लगेगा। तो हम देख रहे हैं यहाँ पर फैक्टर जो है गुणनखंड दो से अधिक है, तो यानी ऑप्शन नंबर बी आपका हो जाएगा, यही हमारा यौगिक संख्या होता है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, बोला है बिंदु माइनस दो कॉमा माइनस पांच का भुज क्या होगा। तो आप लोगों को हम पहले भी बताए थे कि x जो होता है, x अक्ष उसको हम भुज बोलते हैं, और y अक्ष जो होता है उसको हम कोटि बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोटि बोलते हैं, ठीक है। तो भुज बोला है तो भुज हमारा x अक्ष होगा, x अक्ष में क्या है माइनस दो, तो देख लीजिए माइनस दो कहां पर है, ऑप्शन नंबर ए में, तो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर बारह, बोला एक्स अक्ष पर किसी बिंदु का वाई नियामक क्या होता है? तो आपको पता होना चाहिए एक्स अक्ष पर किसी बिंदु का वाई नियामक ज़ीरो होता है, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह को देखिएगा, बोला है बिंदु तीन कॉमा माइनस चार किस चतुर्थांश में है, ठीक है। तो हम देखिए इससे पहले आपको बताए थे इस तरह से ग्राफ आपको बनाना है, ठीक है। पहला वाला में प्लस प्लस होता है, दूसरा में माइनस प्लस होता है, तीसरा में माइनस माइनस होता है और चौथा में प्लस माइनस होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर बिंदु जो दिया गया है तीन, ये तीन क्या है, प्लस में है, और चार क्या है, माइनस में है, किसमें है, माइनस में। तो अब देखिए प्लस माइनस किसमें है, तो प्लस माइनस क्या है, चतुर्थ ऑप्शन में है, नहीं चार नंबर में है। ये हमारा पहला घर होता है, ये दूसरा घर होता है, ये तीसरा होता है और ये हमारा चौथा होता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, चतुर्थ याद रखिएगा, बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है दोस्तों। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर है चौदह आपके सामने। बोला गया है कि एक्स अक्ष से बिंदु तीन कॉमा पांच की दूरी क्या होगा? तो दोस्तों एक्स अक्ष से जो बिंदु दिया रहता है वो दूरी हमारा वाई निर्देशांक होता है और वाई यहाँ पर क्या है, पांच है, क्या है वाई क्या है यहाँ पर पांच है। तो आपका बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, बवाल का क्वेश्चन है, ठीक है। बोला है मूल बिंदु से एक्स कॉमा वाई की जो दूरी होगा वो क्या होगा? तो मूल बिंदु आप लोग जानते हैं कि मूल बिंदु हमारा जीरो कॉमा जीरो होता है और एक हमको क्या होता है, हमको दिया है एक्स कॉमा वाई। तो जब दो बिंदु मालूम हो तो आप लोग दूरी नहीं निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकालिएगा। कैसे निकालना है देखिए, आपको दूरी वाला फॉर्मूला लगाना है, ठीक है, दूरी सूत्र का फॉर्मूला लगाना है और इसमें क्या करना है, मूल बिंदु से कभी भी दे तो आपको जानते हैं मूल बिंदु जीरो जीरो होता है, तो जो बिंदु दिया रहे आप केवल उसका स्क्वायर करके जोड़ लीजिए, ठीक है। अब x square plus root under y square हो जाएगा। तो देखिए किस तरह से ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है root under x square plus y square. तो आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर होगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों क्वेश्चन समझ गए होंगे। ये क्वेश्चन जो है सेकेंड शिफ्ट का मैथ्स का वायरल क्वेश्चन है, आप लोग देख कर जाइएगा, ठीक है। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पंद्रह तारीख को साइंस का साइंस का महामैराथन क्लास होने वाला है, आप लोग मिस नहीं करिएगा। अगर महामैराथन क्लास में जो भी स्टूडेंट भाग लेते हैं उसका जो है इस बार साइंस में जो है सत्तर में अस्सी में अस्सी करके आएगा, अस्सी में अस्सी करके आएगा, ये मेरा दावा है। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।